राम राम भाई सभी साथियों को। आज हो चुकी है 17 मार्च 2024 और 17 मार्च 2024 की जो Current Affairs है हम ट्रिक के साथ में करने वाले हैं। तो उससे पहले आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। तो भाई 17 मार्च 2024 की हम Current Affairs स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो उससे पहले आप सभी के लिए एक छोटी सी अपडेट है। जो साथी ये PDF और इन क्वेश्चंस का क्विज मोड में अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Group का जो लिंक है वो आपको Description में मिल जाएगा, वहाँ से आप इजीली ज्वाइन कर लोगे। तो अब करते हैं हम स्टार्ट क्वेश्चंस को। देखिए भाई, पहला क्वेश्चन क्या बोला है, हाल ही में उत्तर भारत के पहले सरकारी होम्योपैथी कॉलेज की जो स्थापना है वो कहाँ पर होगी? देखिए भाई, ये होगी भाई कठुआ में। कठुआ कहाँ पर है? तो जम्मू कश्मीर में है भाई। याद कैसे करोगे, सबसे बड़ा सवाल यही उठता है कि हम याद कैसे करेंगे। तो भाई देखिए, हमारे पास में ये है जम्मू कश्मीर में। अच्छा एक बात बताओ, सरकारी होम्योपैथी कॉलेज है, होम्योपैथी होती क्या है? होम्योपैथी जो है दवाइयाँ होती हैं, पता होगा आपको। और वैसे जो अपनी अंग्रेजी जो दवाइयाँ आती हैं उनका क्या यूज है? देखो, इन दवाइयों को जो अंग्रेजी जो दवाई आती है ना, उनको हम फ्रीज के अंदर रखते हैं। मतलब कई दवाई ऐसी होती हैं कि भाई उनको एक टेम्परेचर, मतलब मिनिमम टेम्परेचर रखना पड़ता है कि भाई उसको सनलाइट ना मिले और वो जल्दी ख़राब ना हो, तो फ्रीज के अंदर रखते हैं, मतलब ठंड के अंदर रखते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये होम्योपैथिक है, तो होम्योपैथिक भी क्या है भाई, दवाई तो है, तो ये भी ठंड में, ठंड के अंदर रहेंगी। तो ये कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। तो भाई पूरी बर्फ़ ही बर्फ़ है, तो ये ठंड के अंदर है। तो यहाँ से आपको राज्य तो याद हो जाएगा आराम से, राज्य तो पता लग गया भाई। होम्योपैथी कॉलेज जो है ना वो भाई जम्मू कश्मीर में खोला है, क्योंकि वहां पर ठंड ही ठंड है, तो वो दवाइयाँ जो हैं वो खराब नहीं होंगी। तो कश्मीर तो याद कर लोगे आप, लेकिन आप कठुआ कैसे याद करोगे? देखिए भाई, जो अपनी दवाइयाँ होती है ना, जितनी भी दवाइयाँ होती हैं होम्योपैथिक की हो चाहे किसी भी हो, तो ये होम्योपैथी की दवाई जब हम लिखाते हैं ना तो हमारे कंठ के पास आती है, कंठ के पास। ये हमारे कंठ है भाई, ठीक है, कंठ के पास। तो कंठ दिमाग में रखो कि जब हम होम्योपैथी की जब दवाई खाएंगे तो हमारे कंठ के पास जाएंगी। तो कठुआ में होम्योपैथी कॉलेज जो है वो पहला सरकारी कॉलेज खुलने जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको आपका राज्य भी याद हो चुका है और जो जगह भी याद हो चुकी है जहां पर ये खोला जाएगा। देखिए अब अगर बात करें तो ये इसके Description में मैंने लिख दिया है, इसमें जो अपना सरकारी मतलब कॉलेज खुलेगा वो खुलेगा जम्मू कश्मीर में। इसमें क्या है, केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री जो कि वहां पर डॉक्टर जितेंद्र सिंह हैं, उन्होंने घोषणा की है कि उत्तर भारत का है भाई ये, ठीक है, भारत का नहीं है, उत्तर भारत का, ध्यान रखिएगा। उत्तर भारत का पहला सरकारी होम्योपैथिक कॉलेज जो है वो जम्मू कश्मीर में खुलने जा रहा है। तो ये जम्मू कश्मीर में एक जगह है जो कि जिला है कठुआ, वहां पर ये खुलेगा, ठीक है। और कठुआ में पूछ ले तो जसरोटा एक क्षेत्र है, उसके अंदर ये खुलने जा रहा है, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं तो उसमें क्या लिखा हुआ है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 23 के बीच दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक कौन सा देश बना है। आयात मतलब खरीदना। अब देखो भाई, एक बात तो, ये बात तो आप भी मानते होंगे, जब से मोदी सरकार आई है, जो भी मोदी सरकार जब से आई है, हथियार जो हैं वो ज़्यादा खरीदने लग गई। क्यों? क्योंकि अपने देश की जो सेना है उसको मजबूत बनाना हमारा उद्देश्य रहा है कि भाई हमारी सेना जो है वो किसी से भी कमज़ोर नहीं होनी चाहिए। तो अब इलेक्शन है, आप सभी को पता है, तो इलेक्शन से पहले ही भाई क्या पता सरकार बदल जाए, नहीं बदलेगी तो नहीं, मुझे पता है, क्योंकि इस टाइम पर जो है सेंटर में तो मोदी सरकार ही आनी है। लेकिन एक बार आपको याद करने के लिए कि मान लो सरकार बदल जाए, दिमाग में है कि नरेंद्र मोदी के कि भाई क्या पता सरकार बदल जाए, तो मैं क्या करता हूँ, पहले ही हथियार बहुत ज़्यादा खरीद लेता हूँ, जिससे हमारे सेना के पास में क्या रहे, हथियारों की कमी ना रहे। तो हथियार खरीदने के चक्कर में पहले नंबर पर हमारा भारत बन चुका है भाई, ठीक है। तो भारत हमारा शीर्ष हथियार मतलब आयातक जो देश है वो बन चुका है। तो यहाँ से इजीली याद कर लोगे। अब ये जो रिपोर्ट आई है कहाँ से आई है, तो ये रिपोर्ट आई है Stockholm International Peace Research Institute से, ठीक है। इसमें 11 मार्च 2024 को रिपोर्ट दी, जिसमें भारत जो है वो दुनिया का सबसे पहले नंबर पर हथियार आयातक देश बन चुका है। अगर बात करें तो जो 2014 से 18 थी और अब 2019 से 23 है, उसके बीच में जो खरीदारी हुई है वो 4.7% की वृद्धि के साथ में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। तो यहां से आप याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए 10 दिन की अतिरिक्त आकस्मिक छुट्टी की घोषणा की है। ये अतिरिक्त है भाई, ठीक है, इसको देख लीजिएगा। अब यहां पर अगर बात करें तो ये ओडिशा में की है भाई, ठीक है। अब दिमाग में ये आएगा कि भाई आपने तो बता दिया उड़ीसा, लेकिन आप याद कैसे करें कि जो एक बार में याद हो जाए। देखिए ये महिलाएं हैं और एक सरकार जो है ना वो महिलाओं को 10 दिन की अतिरिक्त जो छुट्टी दे दे मान लो, तो वो क्या करेंगी, वो भाई सारी की सारी मिलके हवा में उड़ेंगी। क्या करेंगे, बाइक स्कूटी लेके उड़ेंगी, हवा में उड़ेंगी, पूरे 10 दिन घूमेंगी फिरेंगी और हमेशा मतलब उड़ती रहेंगी, ठीक है। तो उड़ेंगी मतलब उड़ीसा में 10 दिन की छुट्टी मिलती क्या करेंगी वो, अपनी स्कूटी उठाएंगी और उड़ेंगी हवा में। तो उड़ीसा जो है, उड़ीसा राज्य ने क्या किया है, 10 दिन की अतिरिक्त छुट्टी देने की घोषणा की है महिलाओं को, ठीक है भाई। अगला मतलब इसका जो पॉइंट है वो देख लीजिए, हमारे उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री है ना वो याद रखिएगा नवीन पटनायक जी हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बाकी कोई इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या लिखा है, हाल ही में नायाब सिंह सैनी किस राज्य के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने हैं? देखिएगा दो क्वेश्चन बढ़िया हैं, एक तो राज्य के ग्यारहवें हैं, ये याद रखना, एक है नायब सिंह सैनी, ठीक है, ये नाम याद रखना। तो ये किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो ये बने हरियाणा के। याद कैसे करोगे? देखिए हरियाणा का नाम दिमाग में आते ही एक बात याद रखना, हरा भरा हरियाणा, हरा भरा हरियाणा दिमाग में आना चाहिए। अब ये तुम्हें पता है जब हरियाणा जो है वो हरा भरा है तो यहाँ पे क्या होंगे, नए नए लोग आएंगे, है ना, नए नए क्या आएंगे, लोग आएंगे देखने के लिए कि भाई इतना हरा भरा ये क्यों है, ठीक है। तो नए नए लोग आएंगे, तो यहाँ पे अभी नए लोग आ चुके हैं, नायब सिंह सैनी। तो नायब में नाया छुपा है नया, तो नया मतलब नायब सिंह सैनी जो है वो मुख्यमंत्री बन चुके हैं, ठीक है। तो ये हमारे हरियाणा राज्य के ग्यारहवें मुख्यमंत्री हैं भाई, इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है भाई। तो यहाँ पर क्या है, ये description में कुछ नॉर्मल है, वैसे देख लीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में किसने एनसीएससी के अध्यक्ष का कार्यभार संभाला है? तो भाई ये संभाला है किशोर मकवाना ने, किशोर मकवाना ने। याद कैसे करोगे? देखिए भाई एनसीएससी की फुल फॉर्म अगर मैं बात करूं तो ये है भाई national commission for schedule caste, ठीक है। तो ये है एनसीएससी की फुल फॉर्म, ये भी आपको पता होनी चाहिए। तो यहां से याद करने के लिए देखिए भाई हम याद कैसे करेंगे। तो भाई यहाँ पर एनसीएससी के कौन बने हैं, अध्यक्ष बने हैं। तो देखिए इसकी फुल फॉर्म अगर ध्यान से पढ़ोगे तो यहाँ पर क्या है, national commission for schedule caste. तो यहाँ पर एससी की बात कर रहे हैं। अब एक बात पता होगा, एक सरकार ने एससी कैटेगरी जो गरीब जो लोग हैं ना, उनको क्या है, मकान बांटने की एक योजना चलाई थी भाई, मकान बांटने के लिए, मतलब एक जमीन अलॉट करते हैं, वहां पर वो अपने मकान बनाते हैं, है ना। मकान बांटने की एक योजना जो है वो चलाई गई थी। तो यहाँ पर क्या है, अब एससी के लिए मकान, देखो ट्रिक से हम याद करने की कोशिश कर रहे हैं, तो एससी के लिए मकान बांटने की योजना चलाई गई थी, ये तो आपको पता होगा। तो इसमें क्या था, कमीशन लेते देते थे कौन है, जो हम ऊपर जो क्या होते थे, ठेकेदार होते थे ना, जो सरपंच मान लो चाहे ग्राम सचिव मान लो, जो ये अलॉट करते थे वो क्या करते थे, कमीशन लेते थे भाई कि आप मुझे पाँच हज़ार रुपये दो, मैं आपके नाम पे ज़मीन करवा दूंगा, तो कमीशन लेते थे। तो ऐसे याद रख लो कि भाई एससी कास्ट को ज़मीन अलॉट करते थे मकान बनाने के लिए, तो वो कमीशन लेते थे। तो यहाँ से आपको फुल फॉर्म भी याद हो जाएगी, national commission of schedule caste. और मकान मतलब मकान, देखो यहाँ से मकान छुपा हुआ है मकवाना में, मकवाना में मकान छुपा हुआ है। तो किशोर मकवाना जो है ना वो बने हैं एनसीएससी के अध्यक्ष, ठीक है भाई। तो यहाँ से याद हो जाएगा।
अगर श्री एक पूछ ले, एक नाम और है श्री लवकुश कुमार, ये जो है ये एनसीएससी के मेंबर बने हैं भाई साथ साथ, ठीक है, दोनों ने एक साथ क्या अपना पद संभाला है। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर आधारित डिजिटल प्रदर्शनी जिसका नाम है सुभाष अभिनंदन, उसका शुभारंभ जो है वो किसने किया है? तो वो किया है भाई अर्जुन राम, अर्जुन, अर्जुन राम मेघवाल ने, ठीक है, अर्जुन राम मेघवाल ने। अब इतना तो आपको पढ़ लिया, लेकिन आप याद कैसे रखोगे इसे? देखिए भाई, सुभाष चंद्र बोस का नाम आते ही हमारे दिमाग में एक सैनिक की इमेज बन जाती है भाई। एक सैनिक मतलब योद्धा थे, ठीक है, सैनिक मान सकते हो आप, या फिर आप कह सकते हो योद्धा थे भाई ये, ठीक है, क्या थे? योद्धा थे। अब इनकी कोई जीवनी पर आधारित कोई भी प्रदर्शन होगा जिसका नाम मतलब सुभाष अभिनंदन हो, तो वो उसका जो शुभारंभ करेगा वो कौन करेगा? देखो भाई, अगर ये योद्धा थे तो योद्धा कौन कौन थे? अगर हम बात करें महाभारत की तो वहां पर अर्जुन जो थे वो योद्धा थे। हम बात करें रामायण की तो राम क्या थे, वहां पर योद्धा थे। और अगर बात करें रावण के भाई की तो मेघदूत जो था वहां पे वो योद्धा योद्धा था। तीनों ही चीज क्या थी, तीनों ही क्या थे, योद्धा थे। तो हमारे सुभाष चंद्र बोस भी योद्धा थे। तो अर्जुन राम मेघवाल, ठीक है, तो तीनों नाम छुपे हुए हैं इसके अंदर, तो ये भी क्या है, योद्धा है। तो ऐसे याद रखिए, ठीक, सुभाष चंद्र बोस जी हमारे योद्धा थे, तो उनके जो मतलब जीवनी पर आधारित कोई भी प्रदर्शन होगा वो कौन करेंगे, मतलब योद्धा ही करेगा। तो अर्जुन भी योद्धा थे, राम भी योद्धा थे और मेघदूत भी योद्धा थे। तो यहाँ से अर्जुन राम मेघवाल। अब देखिए, अगर बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार ने अपना एक सौ चौंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है। इस अवसर पर कानून एवं न्याय, संसदीय कार्य और संस्कृति राज्य मंत्री श्री अर्जुन राम मेघवाल ने आज सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर आधारित एक डिजिटल प्रदर्शनी सुभाष अभिनंदन का शुभारंभ किया। तो ये यहाँ से याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, हाल ही में किसे डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि से सम्मानित किया है? तो भाई द्रौपदी मुर्मू जी को किया है। याद कैसे करोगे, ये हमारी है राष्ट्रपति, ठीक है, अपने भारत की राष्ट्रपति है। अब ये जो है ना राष्ट्रपति हैं, तो इनको क्या है, देखो वैसे इन्होंने लॉ नहीं पढ़ा है, इन्होंने लॉ नहीं पढ़ा है, लेकिन अब इस पद पर बैठी हैं कि पूरे भारत की ये सबसे पहली मतलब अगर बात करें पहली सदस्य मानी जाती है, अगर अगर हमारी जनगणना होगी ना भाई, तो सबसे पहले यहीं से स्टार्ट होगी। तो मतलब राष्ट्रपति जो है ना सबसे बड़ा पद होता है वैसे, तो इनको सिविल लॉ की जान, जानकारी होनी चाहिए। तो इसलिए क्या है, इनको डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि जो है उससे सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो किसने किया है तो देख लीजिए, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को डॉक्टरेट की उपाधि जो है वो 12 मार्च को मिली है। अब किसने दी है? मॉरिशस दौरे पे गई थी, तो वहां पर मॉरिशस यूनिवर्सिटी की ओर से उनको डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि जो है उससे नवाजा गया है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो भाई आज की जो Current Affairs है वो हमने ट्रिक के साथ में कर ली है। तो Current Affairs आपको कैसी लगी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। साथ में ही मैं आप सभी के लिए जितने भी दिवस है ना, जैसे मान लीजिए मैं आपको एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ, जैसे बारह बारह जनवरी, बारह जनवरी को युवा दिवस आता है भाई, ठीक है ना। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको याद नहीं रहते भाई, एक दो इम्पोर्टेंट तो याद रह जाते हैं लेकिन सारे के सारे याद नहीं रहते हैं। तो इनके लिए एक ट्रिक के लिए मैं मतलब ट्रिक बना रहा हूँ, मतलब एक तरीके से बुक ही लिख रहा हूँ, ठीक है। बुक तो बहुत टाइम बाद आएगी, लेकिन एक वीडियो तो आपके लिए बहुत जल्दी आ जाएगी। क्योंकि बुक में जो आएगी ना, जो बुक मैं लिख रहा हूँ वो मैंने अभी 21 फरवरी से स्टार्ट की थी, काफ़ी कुछ लिख दिया उसका उसके अंदर। लेकिन अब बात करें तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा भाई, क्योंकि मैं आपके लिए बेस्ट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको सबसे बेस्ट मिले। तो सारी की सारी चीज़ें मैं ट्रिक से करवा रहा हूँ, जितना भी मटेरियल पढ़ाऊँगा वो उस बुक में जो आएगा वो बिल्कुल ट्रिक के साथ में आएगा, जिससे आपको एक बार में ईजिली याद हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात करूँ तो 12 जनवरी जो युवा दिवस है, ऐसी इनको याद करने के लिए एक ट्रिक बना रहा हूँ मैं, ठीक है। जैसे ही वो जनवरी से लेकर दिसंबर तक की कंप्लीट हो जाएंगी तो मैं आपको करवाने स्टार्ट कर दूंगा, तो वो इतनी इजीली आपको याद हो जाएंगी बहुत ही जल्दी, ठीक है। ज़िंदगी में कभी नहीं भूलोगे और ना आपको इन नंबर्स का खेल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं करवाऊंगा जल्दी। बाकी चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक Telegram Group जो है वो जरूर ज्वाइन कर लो, वहीं पर आपको सारी PDF मिल जाएंगी, ठीक है। बाय, टेक केयर, अलविदा।